बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamu alaikum, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी लूज़ कुर्ते की कटिंग एंड स्टिचिंग। जिस तरीके से रेडी टू वेयर कुर्ते की कटिंग एंड स्टिचिंग हुई हुई होती है, इसी तरीके से आज हम इसको कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों पार्ट को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और इस तरीके से ऊपर नीचे रख लिया है। ये वाली बंद साइड है और ओपन साइड हम अपनी तरफ रखेंगे। ये वाली कटिंग जो हम कर रहे हैं ये मीडियम साइज़ कुर्ते की कटिंग है। सबसे पहले हम लेंथ के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो लेंथ इसकी आप अपने चॉइस के हिसाब से भी रख सकते हैं। अगर आप कम पहनना चाहते हैं तो इसकी लेंथ कम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसकी लेंथ 42 रखूँगी क्योंकि आजकल लॉन्ग शर्ट का ट्रेंड है। टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ लिया है फोल्डिंग के लिए। अब हम तीरे की कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर जो हम तीरे का साइज़ लेंगे वो हम टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ लेंगे, जितना हमारा तैयार साइज़ होता है उससे, क्योंकि ये लूज़ कुर्ता हम तैयार कर रहे हैं तो उसके लिए हम एक्स्ट्रा साइज़ लेंगे। जो कुर्ते का साइज़ हम लेते हैं वो हम नॉर्मल शर्ट से ज़्यादा साइज़ लेते हैं। जो मेरा तैयार तीरा है वो चौदह इंच होता है, तो यहाँ पर मैं सोलह इंच पर मार्किंग करूँगी, टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ लूँगी। अब नीचे की तरफ हम एक इंच पर मार्क कर लेंगे जहाँ से हमने कंधे की डाउन कटिंग करनी है। इस मार्किंग को हम छोड़ देंगे और यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे आर्म होल के लिए। हमने जो तीरे का साइज़ लिया है उससे एक इंच एक्स्ट्रा साइज़ यहाँ पर हम लेंगे। तो यहाँ पर मैं नाइन इंच पर मार्किंग कर रही हूँ। अब यहाँ पर हम राउंड शेप दे लेते हैं बहुत ही सॉफ्ट हैंड के साथ। यहाँ से हमने इसको बहुत डीप कटिंग नहीं करना। अब हम चेस्ट के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पर भी एक्स्ट्रा साइज़ लेंगे। जैसे नॉर्मल शर्ट का साइज़ उन्नीस इंच है तो यहाँ पर मैं बाईस इंच पर मार्किंग करूँगी, तीन इंच एक्स्ट्रा साइज़ लूँगी। अगर आप स्मॉल साइज़ में इसको बनाते हैं तो आप यहाँ पर टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ ले सकते हैं। अगर आप कम लूज़ कुर्ता पहनना चाहते हैं तो आप इसका साइज़ कम कर सकते हैं। साइड की सिलाई के लिए हम मार्किंग कर लेंगे। तो जो नॉर्मल सिलाई यहाँ पर होती है वो बारह इंच या तेरह इंच होती है, तो यहाँ पर भी मैं टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ लूँगी। लूज़ कुर्ते के चाक हम जितने छोटे बनाएंगे वो पहना हुआ उतने प्यारा लगेगा। तो यहाँ पर मैं टू इंच एक्स्ट्रा साइज़ लूँगी और फिफ्टीन इंच पर मार्क करूँगी। लूज़ कुर्ते में हमने सिर्फ चेस्ट और हिप का साइज़ लेना होता है, कमर का साइज़ नहीं लेना। अब हम हिप के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन इंच एक्स्ट्रा साइज़ लूँगी। नॉर्मल शर्ट का जो साइज़ है वो इक्कीस इंच है, तो यहाँ पर हम कुर्ते की कटिंग कर रहे हैं तो चौबीस इंच पर मार्किंग करेंगे। अब इन दोनों मार्क को हमने मिला लेना है और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेनी है। यहाँ पर हमने कमर की मार्किंग नहीं करनी, कमर की शेप नहीं देनी। सिंपल इन दोनों मार्क को हम मिला लेते हैं।
साइड से हम एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ेंगे जो हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। फ्रंट साइड से हम तीरे की डाउन कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हम नेक के लिए मार्किंग करेंगे। नेक के लिए हमने जो मार्किंग की है इसे छोड़कर यहाँ पर हम एक तिरछी लाइन ड्रा कर लेंगे। जो हमने एक इंच पर मार्किंग की थी उसके साथ इसको इस तरीके से मिला लेंगे। ये हम kurta Cutting कर रहे हैं तो हम फ्रंट साइड से तीरे की डाउन कटिंग कर लेंगे, बैक साइड से इसकी कटिंग नहीं करेंगे। मार्किंग हमने कर ली है, अब हम कटिंग कर लेते हैं। फिटिंग के लिए हमने जो मार्किंग की है उसके ऊपर से हमने इसको कटिंग नहीं करना, एक इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ेंगे सिलाई के लिए और कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ पर हम छोटे से कट लगा लेते हैं। अब दूसरे पार्ट पर भी हम ये निशान लगा लेते हैं। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। जैसे नॉर्मल शर्ट में ये डीप कटिंग होती है वैसे नहीं करनी, यहाँ से हम बहुत ही कम डीप कटिंग करेंगे। जी हम kurta Cutting कर रहे हैं तो यहाँ से अगर हम इसकी कटिंग ना करें तब ये बहुत ही प्यारा लगता है क्योंकि ये लूज़ कुर्ता है, लेकिन कुछ लोगों को ये पसंद नहीं होती तो इसलिए यहाँ से आप हल्की सी डीप कटिंग कर सकते हैं। बहुत ही हल्की सी कटिंग कर लेंगे हम यहाँ से इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं लूज़ कुर्ते की कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो बहुत ही आसानी के साथ रेडी टू वेयर स्टाइल में हम इसको घर पर ही खुद स्टिच कर सकते हैं। इसकी कटिंग और स्टिचिंग बहुत ही आसान है और ये पहने हुए बहुत ही प्यारा लगता है और बहुत ही ट्रेंड में है। लूज़ कुर्ते के साथ जो स्लीव्स कटिंग होती हैं वो डिफरेंट स्टाइल में कटिंग होती हैं और सिंपल स्लीव्स भी कटिंग होती हैं। तो इस कुर्ते के साथ हमने सिंपल स्लीव्स को कटिंग किया है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ इसकी स्टिचिंग शेयर करूँगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।